नमस्कार, मैं Ravish kumar. योगी adityanath एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्हें हटाने की चर्चा तब से चल रही है जब से इन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया है। योगी adityanath चर्चाओं में सबसे अधिक बार हटाए जा चुके हैं। अगर इस बार योगी नहीं हटाए जाते हैं तो योगी से ही अनुरोध करना चाहिए कि वे उन सूत्रों को हटवा दें जो योगी को हटाने की चर्चा चलवाते रहते हैं। योगी को हटाना आसान नहीं है, तभी हटाने का सुख चर्चाओं में लिया जा रहा है। अगर इतना आसान होता तो कोई अपना नाम भी चलवाता, मैं बनने वाला हूं। यह कैसी चर्चा है? केवल उसका ही नाम चल रहा है जो हटाया जाएगा, जो बनेगा उसका पता ही नहीं। वो एक शब्द नहीं बोल पा रहा है योगी जी के खिलाफ। एक समस्या और है, योगी जी की तरफ से कोई चर्चा ही नहीं चल रही है। क्या हम मान लें कि वे हटाए जाने की चर्चाओं की समाप्ति के बाद वास्तविक रूप से हटाए जाने का ही इंतजार कर रहे हैं? akhilesh yadav को क्या जरूरत थी इन चर्चाओं पर बोलने की? लगता है उनसे भी डबल इंजन के एक इंजन का दर्द देखा नहीं जा रहा है। पूरे चुनाव भर अखिलेश ही अकेले थे जो इस बात से परेशान नजर आए कि bjp के प्रचार पोस्टरों में योगी नहीं है, मोदी अकेले हैं। लगे हर भाषण में बोलने कि पोस्टरों में दूसरा इंजन गायब है, यानी योगी नहीं है। यूपी में हर तरफ मोदी के ही पोस्टर लगे थे, मोदी के अलावा किसी और का उसमें फोटो नहीं था। अगर akhilesh yadav तब चुप रह जाते तो आखिर में मोदी के पोस्टर पर योगी का फोटो कभी नहीं लगता।
इनके आपने होर्डिंग देखे? इनके होर्डिंग लगे बड़े बड़े शहरों में। ये जो डबल इंजन की सरकार के होर्डिंग लगे हैं, बड़े बड़े होर्डिंग, और उस होर्डिंग में देख लो एक इंजन पहले से ही गायब है, और जो कन्नौज का खटारा इंजन है उसको जगह ही नहीं मिली है, उन्होंने पहले ही गायब कर दिया उसको।
मेरी एक थ्योरी है, जिस तरह से चर्चाओं में योगी को हटाने का सुख लिया जा रहा है, उसी तरह पोस्टरों से भी योगी को हटाकर उन्हें हटाने का सुख लिया जाता रहता है। लेकिन योगी जी हैं कि हटते ही नहीं हैं। चर्चाएं भी चलकर टल जाती हैं, बैठ जाती हैं। दो दिनों से बहस चल रही है, इतनी जोर की चर्चा चली है कि लगा कि योगी को हटाने वाले सफलता के नजदीक पहुंच गए। इन ऑफ रिकॉर्ड चर्चाओं में akhilesh yadav ने ऑन रिकॉर्ड बयान देकर मजा खराब कर दिया कि उपचुनावों के कारण यह फैसला टल गया है।
कुर्सी की लड़ाई में जनता बहुत परेशान है।
आप सोचिए, खबर ये आ रही है कि महिला ने अपने ऊपर जिंदा आग लगा करके जान दे दी। जिंदा है कि एक्सपायर हो गई? आप सोचिए, आप, आप लोग खुद सोचिए कि एक महिला अपना न्याय मांगने गई और उसने आत्मदाह कर दिया और थाने में पुलिस वहां थी, प्रशासन क्या कर रहा था वहां पर? और इनके विधायक खुद आरोप लगा रहे हैं और मुख्यमंत्री खुद स्वीकार कर रहे हैं दलाली हो रही है। तो सवाल ये, जनता ये भी तो सुनना चाहेगी या जानना चाहेगी कि अगर मुख्यमंत्री महसूस कर रहे हैं कि दलाली हो रही है तो जो दलाली कर रहे हैं उन पर कार्रवाई क्या करना है? जिस विभाग के बारे में वो आरोप लगा रहे हैं वो विभाग तो सबसे करीब है उनके।
अब चर्चा टल सी गई है कि उपचुनाव होने वाले हैं, इसलिए नहीं हटाए जाएंगे। तो क्या योगी को हटाने की चर्चा चलवाने वालों को इतना भी नहीं पता था कि 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं? विपक्ष ही बोले जा रहा है, bjp से कोई क्यों नहीं बोल रहा है कि यूपी में रहना है तो योगी योगी करना है। लग ही नहीं रहा है कि इतने साल मुख्यमंत्री रहने के बाद Uttar Pradesh में योगी का कोई समर्थक विधायक है, कोई कार्यकर्ता है, प्रदेश में कोई नेता है, प्रवक्ता है। bjp के नेता भी अभी तक इसी टाइप के नारों के साथ रैली नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं कि यूपी में रहना है तो योगी योगी करना है। keshav prasad maurya के नाम की चर्चा चल जाती है, लेकिन वे भी खंडन नहीं करते। चर्चाओं में keshav prasad maurya कब से मुख्यमंत्री बनाए जा रहे हैं? तब से जब से योगी हटाए जा रहे हैं। इसी तरह हमने देखा है कि गुजरात से रिटायर होकर एक आईएएस अफसर ए के शर्मा जब यूपी आए तो कई साल तक इसी की चर्चा चलती रही कि वे डिप्टी सीएम बनेंगे। योगी की सरकार में मंत्री तो बन गए, लेकिन ए के शर्मा आज तक डिप्टी सीएम नहीं बने। अब उनकी चर्चा थम गई है। योगी को हटाने की चर्चाओं से मुझे बहुत शिकायत है, रंज है। तमाम चर्चाओं के बाद जब योगी नहीं हटाए जाते हैं तब चर्चा यह चलती है कि कुछ दिनों बाद हटाए जाएंगे। यही करते करते 2017 से जुलाई 2024 आ गया। काफी गंभीर बातें कह रहा हूं, इसलिए हंसते हुए भी गंभीरता बनाए रखें। जिस तरह योगी adityanath हटाने पर भी नहीं हट रहे हैं, उसी तरह आप भी मेरे हंसाने पर मत हंसिए। मगर मुझे एक बात को लेकर डाउट हो रहा है कि क्या चर्चा चलवाने वाले ये सारे सूत्र अरविंद kejriwal से मिलने तिहाड़ गए थे? जेल से बाहर आते ही kejriwal ने यह धमाका कैसे कर दिया?
इन्होंने bjp का एक नेता नहीं छोड़ा।
आडवाणी जी की राजनीति खत्म कर दी इन्होंने, मुरली मनोहर जोशी की राजनीति खत्म कर दी, सुमित्रा महाजन की, शिवराज सिंह चौहान जिसने मध्य प्रदेश का चुनाव जीत के दिया इन लोगों ने, शिवराज सिंह चौहान ने उसको मुख्यमंत्री नहीं बनाया, उसकी राजनीति खत्म कर दी। वसुंधरा राजे की राजनीति खत्म कर दी इन्होंने, खट्टर साहब की राजनीति खत्म कर दी, डॉक्टर रमन सिंह की राजनीति खत्म कर दी। अब अगला किसका नंबर है? योगी adityanath. अगर ये चुनाव जीत गए, मेरे से लिखवा लो, दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बदल देंगे ये।
अभी दो महीने पूरे नहीं हुए हैं, डेढ़ ही महीने हुए हैं और योगी को हटाने की चर्चा तो चल ही पड़ी। यह एक ऐसा ऐतिहासिक बयान है kejriwal का कि पूरी bjp को एकजुट होकर साबित करना ही होगा कि kejriwal की बात गलत थी और इसके लिए एक ही रास्ता है कि योगी नहीं हटाए जाएं। जैसे ही योगी को हटाया गया, kejriwal का यह वाक्य अमर हो जाएगा। उसके बाद से लोग kejriwal की पहली बात का इंतजार करने लग जाएंगे, चर्चा करने लग जाएंगे कि योगी के हटाने की बात तो सही निकल गई, अब मोदी को हटाने की बात कब सही निकलेगी। इसलिए मोदी जी भी पूरा जोर लगा देंगे कि योगी नहीं हटाए जाएं, वरना kejriwal की इस बात की परीक्षा दो साल के बाद की जाने लगेगी।
मैं bjp से पूछता हूं, आपका प्रधानमंत्री कौन होगा? आप लोग सोच रहे होंगे kejriwal क्या बात कर रहा है, मोदी जी होंगे। नहीं, मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं। bjp के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि bjp के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा। सबसे पहले आडवाणी जी को रिटायर किया गया, उसके बाद मुरली मनोहर जोशी जी को रिटायर किया गया, फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया, फिर यशवंत सिन्हा को रिटायर किया गया। अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं। तो मैं bjp से पूछना चाहता हूं, आपका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन है? दोस्तों, अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं, अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निपटाएंगे ये, और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास amit shah को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे। तो मैं लोगों को, देश के लोगों को आगाह करना चाहता हूं, मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे, मोदी जी amit shah को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं।
योगी अगर नहीं हटाए जाते हैं तो इसमें सबसे बड़ा योगदान kejriwal के बयान का होगा, और amit shah अगर प्रधानमंत्री नहीं बनते हैं तो इसमें भी योगदान kejriwal के इस बयान का होगा। जब kejriwal ने यह बात कही थी तब तो उन्हें भी नहीं पता था कि यूपी में bjp इस तरह हार जाएगी, अयोध्या की सीट भी गंवा देगी। वो तो चुनाव के नतीजों के बाद पता चला कि यूपी में काफी कुछ गड़बड़ हो गया है। kejriwal के इस बयान के तुरंत बाद पूरी bjp आ गई कहने, मोदी नहीं हटाए जाएंगे। किसी ने योगी पर कुछ नहीं कहा था। चुनाव के आखिरी चरण में bjp के अध्यक्ष जेपी nadda ने कहा, योगी को नहीं हटाया जाएगा, योगी सबसे योग्य सीएम है। एक ही महीना बीता है इस बयान का और चर्चाएं ऐसे चल रही हैं जैसे योगी ही सबसे अयोग्य सीएम है। चुनाव भर मोदी योगी को मेरे सीएम कह रहे थे, मेरे सीएम। कोई किसी को इतने प्यार से मेरे सीएम कहेगा और एक महीने बाद हटाने की चाल चलेगा। आप भी प्रधानमंत्री का बयान सुन लीजिए और अपनी आंखें खोल लीजिए। मतलब मैंने हंसने से मना किया है, कानून नहीं बनाया है कि आप हंसे ही नहीं।
और जो लोग योगी जी की पहचान सिर्फ बुलडोजर से करते रहते हैं, मैं उनकी जरा आंखें खोलना चाहता हूं, उनकी आंखें खोलना चाहता हूं। उत्तर प्रदेश में आजादी के बाद जितना औद्योगिक विकास नहीं हुआ वो अकेले योगी जी के कालखंड में हुआ है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का उनका मिशन आज पूरे देश में नई इज्जत बना रहा है। आपने सिर्फ बुलडोजर बुलडोजर की बातें कही, अगर विकास को नई ऊंचाइयों पर कोई ले गया है तो योगी जी की सरकार ले गई है। और काशी के सांसद के नाते मैं उत्तर प्रदेश का सांसद हूं, ये मेरे भी माननीय मुख्यमंत्री है, मैं गर्व अनुभव करता हूं कि मेरे पास ऐसे साथी हैं।
बताइए, प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं वे मेरे भी माननीय मुख्यमंत्री हैं, मेरे भी। इतनी श्रद्धा, उन्हें गर्व होता है। ये कह रहे हैं कि उनके पास ऐसे साथी हैं और ऐसे योग्य सीएम, माननीय मुख्यमंत्री, ऐसे साथी को चर्चा चलवाकर हटवा दिया जाएगा और योग्य सीएम इतनी आसानी से कुर्सी छोड़कर गोरखपुर चले जाएंगे। क्या इस दुख की घड़ी में योगी जी के साथ कोई भी नहीं जो इन बयानों को निकालकर चलवा दे? जब योगी सत्ता में आए तब से उनके सन्यासी होने का प्रचार प्रसार किया जा रहा है।
गोदी मीडिया भी उनकी सादगी पर मरने मिटने लगा। अब हाल यह है कि योगी सत्ता छोड़ ही नहीं रहे। उन्हें हटाने वाले जिस तरह से चर्चा चलवा रहे हैं, उससे यही लगता है कि अब उन सूत्रों से और अधिक संन्यास नहीं झेला जा रहा है। वे जानते हैं कि संन्यासी जब तक मुख्यमंत्री की कुर्सी पर है तब तक उन्हें संन्यास झेलना होगा और चर्चा से ही काम चलवाना होगा। ये वो लोग हैं जो बार-बार Delhi जाकर संन्यासी को हटवाने की चर्चा चलवा देते हैं ताकि इनका अपना संन्यास दूर हो सके। जिन गोदी चैनलों पर योगी का जलवा होता था, उन्हीं गोदी चैनलों पर डिबेट चल रहा है, बाबा हटा दिए जाएंगे क्या? आपको याद नहीं, गोदी मीडिया के एंकर और एंकरानियां बुलडोजर पर बैठकर रिपोर्टिंग करने लगी थीं। अब डिबेट करने लगी हैं कि क्या योगी को लेकर फैसला होने वाला है, संगठन बड़ा है या सरकार बड़ी है, किसी को कुछ पता नहीं, बस हटाने का माहौल बनाया जा रहा है। ठीक उसी तरह से जैसे ये लोग बनाने का माहौल बनाया करते हैं। कोई पूछ नहीं रहा है कि बाबा हटा दिए जाएंगे तो बुलडोजर का क्या होगा। दूसरों के घरों पर बुलडोजर चलाने वाले बाबा की कुर्सी पर बुलडोजर कौन चला रहा है, कोई किसी का नाम नहीं ले रहा, बस उन्हीं दोनों की बातें हो रही हैं। गोदी मीडिया को कितना विज्ञापन दिया बाबा ने, और सिर्फ सूत्रों के आधार पर बुलडोजर की शक्ति से संपन्न शक्तिशाली मुख्यमंत्री को हटाने की चर्चाएं चल पड़ी हैं। क्या गोदी मीडिया का बाबा से संपर्क केवल विज्ञापन के लिए है? कोई उन्हें फोन कर पूछ भी लेता, आप हटाए जा रहे हैं तो हट जाएंगे या हटाने वाले को ही हटा देंगे। चुनाव भर योगी जी सुनते रहे, अंत में kejriwal की बात पर बयान दे ही दिया। उम्मीद है वे इस बार की चर्चाओं पर भी बयान देंगे कि उन्हें नहीं हटाया जा रहा है।
कभी-कभी होता क्या है, जब व्यक्ति जेल में जाता है ना, उसकी बुद्धि भी पलट जाती है। और ऐसे ही आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal की बुद्धि भी भ्रम में पड़ गई है। और जेल क्या गए कि जेल में जाकर के उनको ये लगता है कि अब जेल के बाहर कभी नहीं आना है, तो अब उनको मुख्यमंत्री पद का इतना लालच हो गया है कि वह अपने बात को मुझ मेरे साथ जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। ये जेल जाने का एक रिएक्शन है।
इस समय तो अरविंद kejriwal जेल में हैं। जाहिर है योगी के हटाने की चर्चा kejriwal के भ्रम से उत्पन्न नहीं हो रही है। bjp के भीतर के सूत्रों की स्पष्टता से निकलकर आ रही होगी। गोदी चैनलों के एंकर मोदी और योगी की जोड़ी बनाकर इस तरह पेश किया करते थे जैसे हिंदुत्व के प्लेटफॉर्म पर मोदी के बाद जो रेलगाड़ी आने वाली है उसका नाम योगी है। लेकिन इन दिनों पहले की तरह गोदी मीडिया पर योगी की सादगी, सत्ता और संन्यास पर कोई प्रोग्राम भी नहीं आ रहा। उनकी गौशालाओं पर भी एक वीडियो आ जाता। योगी जी सब देख रहे होंगे, नोट कर रहे होंगे। अब उन्हें पता चल रहा होगा कि उनके सूत्रों की गोदी मीडिया में कोई पूछ नहीं, गोदी मीडिया में उनका कोई नहीं जो कह सके यूपी के सबसे प्रभावशाली, कानून व्यवस्था दुरुस्त करने वाले, विकास करने वाले, एक ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने वाले मुख्यमंत्री योगी adityanath को कैसे हटा दिया जाएगा। समझ सकता हूं योगी जी आज नितांत एकांत में हैं, अकेले हैं। मैं उन सूत्रों की दाद देना चाहता हूं जो योगी adityanath को तब भी हटवा रहे थे जब मोदी और योगी का परचम लहरा रहा था और यूपी में bjp जीत रही थी, और अब भी हटवा रहे हैं जब वाकई में लोकसभा में bjp को झटका लगा है। मैंने कितने ही व्हाट्सएप फॉरवर्ड देखे हैं, मीम देखे हैं जिनमें मोदी को राम और योगी को हनुमान बताया गया है। लक्ष्मण की जगह amit shah को दी गई है। मतलब ऐसे ही हटा देंगे, पहले सोच लेना था। अभी योगी जी को हनुमान कह रहे हैं तो बाद में हटाने में दिक्कत आ जाएगी। आखिर आप जिन्हें हनुमान कहते हैं राजनीति में, उन्हें कैसे हटा सकते हैं? तो ऐसी चर्चा मत चलवाइए, वरना हाउसिंग सोसाइटी के अंकिलों की वायरिंग में शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। आप योगी को कैसे हटा सकते हैं? मेरी योगी जी से कोई बात नहीं हुई, योगी जी ने मुझसे कोई बात नहीं की, सूत्रों ने मुझसे कोई संपर्क नहीं किया, लेकिन मैंने ट्विटर से लेकर टीवी पर चल रही चर्चाओं के संपर्क में आकर यह वीडियो बना दिया। तस्वीरों में कई बार योगी और मोदी में दूरी दिखाई देती है। वीडियो में भी दिखता है कि प्रधानमंत्री मोदी मुख्यमंत्री योगी adityanath के साथ मुड़मुड़ कर बात नहीं करते, उस तरह से तो बिल्कुल नहीं करते।
जैसे लगता हो कि मेरे माननीय मुख्यमंत्री हैं, मेरे साथी हैं। ऐसा भाव जब दोनों साथ-साथ चलते हैं तो प्रकट नहीं होता है। नवंबर 2021 की यह तस्वीर यादगार है। प्रधानमंत्री मोदी ने मुख्यमंत्री योगी के कंधे पर हाथ क्यों रखा, अब यह तो नहीं मालूम, मगर अच्छा मुझे भी नहीं लगा। अगर मोदी यह बताना चाहते हैं कि योगी के बॉस हैं, तब भी यह तरीका ठीक नहीं, लेकिन जब योगी जी को ही इसमें बुरा नहीं लगा तो मुझे बीच में नहीं पड़ना चाहिए। बात है कि bjp केवल यूपी में तो नहीं हारी है, अगर यहां योगी के कारण हारी है तो महाराष्ट्र में, राजस्थान में, बिहार में, बंगाल में किसके कारण हारी है? बनारस में रोड शो चल रहा था, गाड़ी में प्रधानमंत्री ऊंचे पायदान पर नजर आ रहे थे और योगी जी नीचे। योगी जी भी थोड़े ऊंचे नजर आ जाते, इसका इंतजाम तो हो ही सकता था ताकि दोनों बराबरी से नजर आते। लगता ही नहीं कि इन्हीं योगी जी को प्रधानमंत्री ने मेरे सीएम कहा, मेरे माननीय मुख्यमंत्री कहा था। योगी जी को चर्चाओं वाले चैनल से नहीं घबराना चाहिए। इस वक्त उन्हें यह सोचना चाहिए कि कमजोर लोगों के घरों पर बुलडोजर चलाना सही नहीं था। एक गरीब रेहड़ी वाले से उसका नाम लिखवाना सही नहीं, ताकि मजहब का पता चल जाए। उन्हें इस वक्त सोचना चाहिए कि प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर उन्होंने क्या-क्या जातियां की। एक मुख्यमंत्री को जनता किन कार्यों के लिए याद रखेगी, इस बारे में सोचना चाहिए। इस समय योगी भी महसूस कर रहे होंगे बाहर कैसी चर्चाएं चल रही हैं, उन चर्चाओं में उन्हें कितना दीनहीन बना दिया गया है। जिन चर्चाओं में कभी योगी को मजबूत और लोकप्रिय नेता बताया जाता था, योगी जी ही ऐसी चर्चाओं को खत्म कर सकते हैं, या तो इस्तीफा देकर या इतना सा बयान देकर कि मुझे कोई नहीं हटा सकता, मैं कहीं नहीं जा रहा हूं, मैं ravish kumar का वीडियो देख रहा हूं। नमस्कार, मैं ravish kumar.